Good morning friends, Republica PCS academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बीपीएससी मेंस के बारे में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले इस संदर्भ में मैं सिलेबस को स्पष्ट कर देना चाह रहा हूँ कि बीपीएससी मेंस का सिलेबस क्या है, जीएस का। वैसे ओवरऑल एग्जाम की बात करें तो आ, दो पेपर जीएस होता है और एक ऑप्शनल होता है। ऑप्शनल केवल एक पेपर होता है और एक क्वालिफाइंग हिंदी होता है जो कि केवल क्वालिफाई करना होता है, उसका मार्क्स नहीं जुड़ता है। अब हम जीएस पर आएंगे कि जीएस जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट सेक्शन है, जीएस में कौन-कौन सा सब्जेक्ट है, कौन-कौन सा पार्ट है, इसको हम लोग देखेंगे। इसमें मैं यह बता दूं कि टोटल आपका तीन पेपर हो गया जिसका मार्क्स जुटता है। जीएस का दो पेपर हो गया और ऑप्शनल सब्जेक्ट एक पेपर, यानी तीन तीन सौ मार्क्स का जीएस, जीएस पेपर फर्स्ट और तीन सौ मार्क्स का पेपर टू, साथ ही तीन सौ मार्क्स का ऑप्शनल पेपर आपका होता है, यानी टोटल नौ सौ मार्क्स का होता है बीपीएससी मेंस में। ठीक है, हिंदी क्वालिफाइंग होता है, उसका मार्क्स नहीं जुड़ता है। अब हम देखेंगे कि पेपर जीएस के पेपर फर्स्ट में कौन-कौन सा सेक्शन है। तो इसमें हिस्ट्री है पहला सेक्शन, सेक्शन ए हो से हिस्ट्री का तीन क्वेश्चन आपको करना होता है इस सेक्शन से, और साथ ही करंट होता है दूसरा, करंट में भी तीन क्वेश्चन करना होता है, यहाँ, यहाँ भी तीन क्वेश्चन करना होता है। हिस्ट्री और करंट दोनों में 38 मार्क्स का अब तक आ रहा है, 38 मार्क्स का तीन क्वेश्चन, करंट में भी 38 मार्क्स का तीन क्वेश्चन। तीसरा इसमें पार्ट है स्टैटिस्टिक्स। ठीक है, स्टैटिस्टिक्स में स्पेशली डीआई, डाटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है, यह आता है। इसमें 36 मार्क्स का दो क्वेश्चन आपको करना होता है, यानी टोटल 72 मार्क्स का स्टैटिस्टिक्स डीआई हो गया। अब पेपर टू में हम आते हैं। पेपर टू में जो सेक्शन ए का जो पार्ट होता है वह है पॉलिटी। पॉलिटी में भी 38 मार्क्स का तीन क्वेश्चन और दूसरा सेक्शन इसमें होता है इकोनॉमी ज्योग्राफी, इसमें भी 38 मार्क्स का तीन क्वेश्चन आता है। तीसरा सेक्शन इसमें साइंस टेक का है जिसमें 36 मार्क्स का दो क्वेश्चन आता है, यानी टोटल साइंस टेक में बहत्तर मार्क्स आपका हो गया। यह अब तक का है, यानी साठवीं बासठवीं में जो एग्जाम हुआ है उसके अकॉर्डिंगली।
इस बात की संभावना है कि जहाँ पर तीन तीन क्वेश्चन हर एक सेक्शन में करना होता है और स्टैटिक्स में दो क्वेश्चन, साइंस टेक में दो क्वेश्चन, वहाँ पर क्वेश्चन की संख्या बढ़ सकती है और मार्क्स को कम किया जा सकता है। इस बात की भरपूर संभावना है। हो सकता है यूपीएससी के पैटर्न पर क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा कर दे और मार्क्स को कम कर दे ताकि उसमें ऑब्जेक्टिविटी आए। ठीक है दोस्तों, तो यह तो रहा हमारा जीएस का। ठीक है, जीएस में पे, पेपर फर्स्ट में पहला हमने देखा सेक्शन है हिस्ट्री, जिसमें 38 मार्क्स का तीन क्वेश्चन अब तक आ रहा है। अब हम लोग हिस्ट्री पर आते हैं। ठीक है, कोई प्रॉब्लम होगा तो पूछ लेंगे आप लोग। ठीक है, तो हिस्ट्री पर आते हैं। हिस्ट्री में सिलेबस का डिवीजन क्या है इसको हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो हिस्ट्री में जो आ, जो सिलेबस है या फिर जहाँ से क्वेश्चन अब तक आया है उस ट्रेंड के आधार पर इसको हम क्लासिफाइड करते हैं। इस टाइप का क्लासिफिकेशन बीपीएससी नहीं करती है, कर पा कर पा रही है, बट हम लोग ट्रेंड के आधार पर अब तक के क्वेश्चन को देखते हुए इसे निम्न भागों में हिस्ट्री के सिलेबस को देखते हैं। पहला सेक्शन इसमें है आर्ट, आर्ट एंड कल्चर। ठीक है, आर्ट में मौर्यन आर्ट आता है, पाल आर्ट्स, पाल कला, पटना कलम शैली और मधुबनी पेंटिंग। हालांकि मधुबनी पेंटिंग पर प्रश्न नहीं पूछा गया है, बट पूछे जाने की भरपूर संभावना है कि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। इस सेक्शन से, आर्ट वाले सेक्शन से एक क्वेश्चन क्वेश्चन हर एक साल रहता ही रहता है। तो समझिए कि एक गेस्ट क्वेश्चन आपका हो गया कि इन तीनों चारों कला में एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसलिए इसकी आप अच्छी तैयारी कर लेंगे। हिस्ट्री में दूसरा पार्ट विद्रोह का है। ठीक है, विद्रोह में देखें तो महत्वपूर्ण है आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और इसमें बिहार की महत्वपूर्ण भूमिका थी, वीर कुंवर सिंह की योगदान काफ़ी महत्वपूर्ण था, तो इसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे अठारह सौ सत्तावन क्रांति में। फिर संथाल मूवमेंट को देखते हैं, ठीक है, और मुंडा विद्रोह को देखते हैं। ठीक है, ये तीन सेक्शन यहाँ पर बनता है विद्रोह वाले पार्ट में। तीसरा सेक्शन इसका नेशनल मूवमेंट का बनता है। तो नेशनल मूवमेंट में हम लोग यहाँ से शुरुआत करते हैं स्वदेशी मूवमेंट से, स्वदेशी आंदोलन से, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा पार्ट इसमें चंपारण मूवमेंट है, एक काफ़ी इम्पोर्टेंट है बिहार के संदर्भ में। ठीक है, खासकर गांधी जी की विशेष संदर्भ में या फिर किसान आंदोलन के संदर्भ में भी चंपारण मूवमेंट को पूछा जा सकता है। तीसरा इसमें है एनसीएम यानी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ठीक है, असहयोग आंदोलन। ठीक है, चौथा इसमें हो गया सीडीएम यानी सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन, यह भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अगला है क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन। तो यह महत्वपूर्ण पार्ट है आपका नेशनल मूवमेंट में, ठीक है। यहाँ से भी, इस सेक्शन से भी एक क्वेश्चन आपका हर एक साल रहता ही रहता है। साथ ही यहाँ से भी जो विद्रोह वाला पार्ट है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन हो रहता है। यानी हर एक सेक्शन से आप मान के चलिए एक एक क्वेश्चन रहने की पॉसिबिलिटी होती है। एक क्वेश्चन का आर्ट एंड कल्चर से, एक क्वेश्चन विद्रोह वाले पार्ट से, एक क्वेश्चन नेशनल मूवमेंट वाले पार्ट से, ठीक है। अब अगला हम लोग देखते हैं, अगला पार्ट इसमें थिंकर्स का आता है, विचारक का आता है। जो प्रमुख विचारक इसमें हैं वो गांधी जी हैं, दूसरा नेहरू जी और तीसरा टैगोर। तो ये तीन विचार विचारक हैं। साथ ही आप लोग अंबेडकर वगैरह को भी देख जाएंगे, ठीक है, ये भी हो सकता है पूछा जा पूछा जा सकता है। तो गांधी देखेंगे, ठीक है, ढंग से नेहरू को भी और टैगोर को भी देखेंगे। एक अलग से सेक्शन हम लोग बना रहे हैं बिहार स्पेशल का, ठीक है। इसमें बिहार बेस्ट क्वेश्चन होता है विशिष्ट रूप से, जैसे इसमें जैसे हो गया कि फॉर्मेशन ऑफ बिहार, बिहार का गठन पूछा जा सकता है। दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें है कि contributions of Bihar in national movement, ठीक है, बिहार का क्या योगदान था राष्ट्रीय आंदोलन में, एक काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है ये भी। इसमें अगला पार्ट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वह है modern and technical education in Bihar, यानी बिहार में आधुनिक शिक्षा और तकनीकी शिक्षा का विकास क्रम क्या रहा है। साथ ही अगला इसमें है मॉडर्न प्रेस, आधुनिक प्रेस का विकास की जो प्रक्रिया रही है बिहार में, इसको हम लोग देखते हैं। साथ ही इसके अलावे कुछ अन्य प्रकार के क्वेश्चंस भी हो सकते हैं जिसको हम लोग मिसलेनियस में डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया हिस्ट्री का पूरा सिलेबस, ठीक है। अब एक एक करके हम सारी चीज़ों को देखते जाएंगे अगले कक्षा में, और इस तरह से हमारी पूरी की पूरी हिस्ट्री तैयार हो जाएगी। यहाँ से इसके बियॉन्ड आपका कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा, यही सिलेबस है, यहीं से क्वेश्चन आएगा। Okay, thank you friends.